Hello dosto, welcome back to the new video and in this video we are going to talk about orientation day information. I mean what is the orientation day, what you have to do on the orientation, what kind, which kind of books you have to bring with yourself, वो सब कुछ हम आज के ये वाले वीडियो में कवर करने वाले हैं। So without wasting any time let's begin. सबसे पहले तो इसको प्रोनाउंसिएशन करते हैं ओरिएंटेशन, यानी कि ओरिएंटेशन का मतलब होता है एक तरह से इंट्रोडक्शन, यानी कि ओरिएंटेशन में ओवरव्यू आपको दिखाया जाता है कि क्या कुछ चलने वाला है आपके फर्स्ट डे में। तो मैं जब पहले ईयर में था, मैंने जब ये पहली बार स्पेलिंग पढ़ा था तब मैं भी इसको प्रोनाउंसिएशन करने में काफ़ी घबरा रहा था और मुझसे ये प्रोनाउंस ही नहीं हुआ था। तो इसका अब मुझे काफ़ी अच्छे से याद रह चुका है। इसको बोलते हैं ओरिएंटेशन। ओरिएंटेशन डे आप अभी भी तीन चार बार रिपीट कर दीजिए, इसको बोलते हैं ओरिएंटेशन डे इन्फॉर्मेशन। यानी कि जब भी आपकी Engineering College में फर्स्ट डे होता है उसको बोलते हैं ओरिएंटेशन। और ओरिएंटेशन में आपके सारे के सारे मतलब डाउट्स यहाँ पे क्लियर होते हैं कॉलेज के बारे में। सबसे पहले तो आज ही मैंने एक कमेंट पढ़ा था कि भैया ओरिएंटेशन में जाना compulsory है कि नहीं। तो देखिए कोई भी कॉलेज यहाँ पे आपको compulsory तो ओरिएंटेशन में नहीं ही बुलाती है, but I would strongly recommend कि आप डेफिनेटली ओरिएंटेशन डे मिस मत करना। इसका रीज़न ये है कि ओरिएंटेशन डे में बहुत ही इंट्रोडक्शन होता है, मतलब आपको सब कुछ कॉलेज के बारे में जानने को मिलता है, सब कुछ in the sense A to Z detail college के बारे में जानने को मिलती है। क्योंकि आप अगले चार साल वो पर्टिकुलर कॉलेज के अंदर बिताने वाले हो तो कॉलेज आपको काफ़ी अच्छी तरह से गाइड करता है कि कैसे रहने वाले हैं आपके आने वाले चार साल, आपको क्या करना होगा, क्या पढ़ना होगा, कहाँ पे बैठना होगा, लेक्चर्स कब होंगे, टाइमिंग कब होगा, प्लेसमेंट कब आएगा, प्लेसमेंट में किस तरह से बैठना होता है, आपके लेक्चर्स किस तरह से कंडक्ट होंगे, वो सब कुछ इन्फॉर्मेशन आपको ओरिएंटेशन डे के दिन प्रोवाइड की जाती है। यानी कि ये आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट डे रहने वाला है, इस दिन में आपके सारे डाउट्स क्लियर होने वाले हैं। अब सबसे पहले हम बात करते हैं कि ओरिएंटेशन डे के टाइम क्या रहेंगे। तो देखिए ये टाइम आपको जो ईमेल आएगा या फिर व्हाट्सएप मैसेज आएगा या फिर आपकी कॉलेज के नोटिस बोर्ड के ऊपर यहाँ पे नोटिस के अंदर टाइम लिखा होगा। जनरली दिन के चार पाँच या छः घंटे तक चलता है, ये डिपेंड करता है कॉलेज के ऊपर कि कितने घंटे का ओरिएंटेशन वो लोग ऑर्गेनाइज करते हैं। मैंने यहाँ पे विश्वकर्मा गवर्नमेंट Engineering College है उसका यहाँ पे ओरिएंटेशन डे का टाइम पड़ा था, सुबह ग्यारह से लेकर छः बजे तक था। इसके बीच में आपको half an half an hour का या फिर एक घंटे का यहाँ पे ब्रेक मिलता है, बीच में लंच ब्रेक या फिर यहाँ पे कॉलेज ही आपको स्नैक्स प्रोवाइड करते हैं जिसमें एक समोसा रहता है, फ्रूटी रहता है। अगर मैं मेरी particular LD college of engineering की बात करूँ ना, तब उसने मतलब ओरिएंटेशन के दिन यहाँ पे समोसा ऑर्गेनाइज किया था, समोसा प्लस फ्रूटी ये कॉलेज की ओर से दिया गया था ओरिएंटेशन दिन में, ठीक है। ये तो साइड की बात है, बट ये सबसे पहले मैंने आंसर कर दिया कि क्या ओरिएंटेशन डे में जाना compulsory है कि नहीं, तो मैंने इसका आंसर अभी आपको किया है।
अब आते हैं दूसरी बात की कि ओरिएंटेशन डे में होता क्या है, क्यों ऑर्गेनाइज करते हैं। तो ओरिएंटेशन डे का एक साधारण सा मीनिंग होता है इंट्रोडक्शन, यानी कि यहाँ पे आपको कॉलेज के बारे में सब कुछ जानने को मिलेगा, ये मैंने ऑलरेडी बता दिया है। बट इसके भी अलावा अब मैं अब मैं कुछ डिस्कस करना चाहूँगा और वो क्या है, वो रहता है कि ओरिएंटेशन डे में सबसे पहला स्टार्ट होता है, एक तो स्टार्टिंग में प्रेयर होती है, ठीक है, ये प्रेयर हो जाती है। उसके बाद यहाँ पे आपके जो कॉलेज के प्रिंसिपल होते हैं उसका मैसेज आएगा, यानी कि यहाँ शायद प्रिंसिपल आपके क्लास में आ सकते हैं या फिर उसका एक audio message video message record करके वो रूम के अंदर प्ले किया जाता है, ठीक है। उसके बाद आपके आते हैं डिपार्टमेंट के एचओडी यानी कि हेड ऑफ डिपार्टमेंट, वो छोटा सा मैसेज देते हैं। उसके बाद आपके आते हैं फैकल्टीज, फैकल्टीज आपको बताते हैं कि welcome back to the college, आपको यहाँ पे बहुत अच्छा यहाँ पे हम पढ़ाएंगे, वो सारे फैकल्टी के साथ इंट्रोडक्शन हो जाता है। फिर आता है यहाँ पे कि एनएसएस, एनसीसी, दूसरे सारे कॉलेज के क्लब होते हैं। क्लब, क्लब का मतलब पता है, मतलब कॉलेज के अंदर साइड एक्टिविटीज में ये सारे क्लब आपकी हेल्प करते हैं, तो वो सब कुछ होता है। उसके बाद यहाँ पे आपका रहेगा बाकी के मतलब साइड एक्टिविटीज जिसमें आपको कोई एक फन एक्टिविटी कराता है या फिर इंटरेस्टिंग सा कुछ, आप बोरिंग ना हो तो इसीलिए यहाँ पे पढ़ाते हैं। और उसके बाद यहाँ पे आपको सब कुछ इन्फॉर्मेशन दी जाती है कि ओरिएंटेशन दिन के बाद आपको कितने बजे कॉलेज आना है, कौन से क्लास में बैठना है, क्या टाइमिंग रहेगा, टाइम टेबल प्रोवाइड किया जाता है। और उसके बाद आपको कॉलेज की मतलब आने वाले छः महीने की पूरी एक यहाँ पे डिटेल्स आपको समझा जाता है कि आपका इंजीनियरिंग किस तरह से चलने वाले होता है। तो ये है पूरा का पूरा ओरिएंटेशन डे का इंपॉर्टेंस, ओरिएंटेशन डे में क्या करना रहता है, इंपॉर्टेंस है कि नहीं, ये सब कुछ आपको पहले ही दिन यहाँ पे बताया जाता है। तो इसीलिए I would strongly recommend कि do not miss your orientation day, क्योंकि एक ही दिन में बहुत सारी एक्टिविटीज होती है on just one single day. और यहाँ पे मैं आपको कब से बोल रहा हूँ कि आपका यहाँ पे स्टार्टिंग के 14 डेज में आईपी रहता है। आईपी का मतलब होता है इंडक्शन प्रोग्राम। तो जब भी आप इंडक्शन प्रोग्राम 14 दिन का अटेंड करते हो उसके बाद आपको एक रिपोर्ट बनानी होती है और ये रिपोर्ट के अंदर आपका फर्स्ट डे में ओरिएंटेशन का डेफिनेटली यहाँ पे आपको मेंशन करना रहता है। तो इसीलिए ओरिएंटेशन डे अगर आपने अटेंड किया है तो फिर आप इजीली यहाँ पे लिख सकते हो कि ओरिएंटेशन डे में ऐसा सब कुछ हुआ था, ऐसा हमने सीखा है, ओरिएंटेशन डेज के फोटोज यहाँ पे आप ऐड कर सकते हो। तो ये सारी एक्सेट्रा एक्सेट्रा थिंग्स आप डेफिनेटली यहाँ पे आप अपने ओरिएंटेशन डे में अटेंड कर सकते हो। Alright, so thank you very much दोस्तों। अगर आपको ओरिएंटेशन डे रिलेटेड कुछ भी डाउट है so you can ask me in the comment section. Thank you, bye bye.